सीधी सीम बॉलिंग के जादूगर mohammed shami. जी हाँ, अभी इस बात को ज्यादा दिन नहीं बीते होंगे जब shami ने वर्ल्ड कप में अपनी सीम बॉलिंग का जादू चलाते हुए वर्ल्ड क्रिकेट के बड़े-बड़े बल्लेबाजों को अपने इशारों पर नचाया था। shami ने वर्ल्ड कप में महज सात मैच खेले, लेकिन उन सात मैचों में ही उन्होंने वो कर दिखाया जो वर्ल्ड क्रिकेट के बड़े-बड़े बॉलर्स भी नहीं कर सके। shami ने वर्ल्ड कप में महज सात मैचों में चौबीस विकेट्स चटकाए। shami फिलहाल अभी इंजरी से जूझ रहे हैं और out of Action है, लेकिन इसी बीच shami से जुड़ी हुई एक खबर ने पूरी तरह सनसनी मचा दी है। क्या है वो खबर, आपको बताऊंगा मैं इस वीडियो में, इसलिए अंत तक मेरे साथ बने रहिए। विशाल स्वामी मेरा नाम है, Sportswallah देख रहे हैं। तो सभी जानते हैं कि, अ, shami इस समय इंजरी की वजह से टीम इंडिया से बाहर चल रहे हैं, लेकिन अब, अ, shami के फिटनेस से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आ रही है। दरअसल एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ल्ड कप, अ, मैचों के दौरान mohammed shami दर्द से जूझ रहे थे, लेकिन लगातार, अ, इंजेक्शन लेते रहे ताकि मैच खेल सके। mohammed shami के साथ बंगाल, अ, से खेलने वाले एक क्रिकेटर ने बताया कि shami की एंकल की परेशानी पुरानी है, इस बारे में बहुत कम लोगों को पता है। उन्होंने कहा कि वर्ल्ड कप मैचों के दौरान mohammed shami दर्द से जूझ रहे थे, लेकिन लगातार इंजेक्शन लेते रहे। इस तरह mohammed shami world cup में टीम इंडिया के लिए खेलते रहे। अब वर्ल्ड कप के बाद टीम इंडिया, अ, साउथ अफ्रीका के टूर पर गई, लेकिन इंजरी की, अ, वजह से shami इस टूर पर टीम इंडिया का हिस्सा नहीं बन पाए। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज खेली जा रही है। इस सीरीज के पहले टेस्ट में साउथ अफ्रीका ने टीम इंडिया को आसानी से हरा दिया। mohammed shami की जगह प्रसिद्ध कृष्णा को, अ, प्लेइंग इलेवन में मौका दिया गया, लेकिन प्रसिद्ध कृष्णा, अ, फैंस और टीम दोनों की उम्मीद पर खरे नहीं उतरे। सेंचुरियन टेस्ट में प्रसिद्ध कृष्णा ने बीस ओवर गेंदबाजी की, जिसमें चार दशमलव सात की इकोनॉमी से तिरानवे रन खर्च किए, लेकिन महज एक विकेट ले सके, ले सके। जिसके बाद यह देखा गया कि टीम इंडिया को इस टूर पर shami की, अ, कमी साफ-साफ खल रही थी, क्योंकि इन्हें साउथ अफ्रीका के पिछले टूर पर टीम इंडिया के लिए शानदार गेंदबाजी की थी, लेकिन इस टूर पर फैंस shami को काफी मिस कर रहे हैं। बतौर टीम इंडिया के फैंस हम तो यही चाहते हैं कि shami इंजरी से ठीक होकर जल्द से जल्द टीम इंडिया में वापसी करें और फिर से मैदान पर अपनी सीम बॉलिंग का जादू चलाएं। वैसे आपको, अ, भी इस साउथ अफ्रीका टूर पर shami की याद आ रही है, अ, या फिर इस वीडियो के बारे में, इस खबर के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ वीडियोस अच्छी लग रही है तो प्लीज लाइक करिए, वीडियोस को शेयर करिए और Sportswallah के पेज को फॉलो करिए।